Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 30 December 2020। तो आइए देख लेते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। उसके पहले इन्फॉर्मेशन है कॉम्प्रिहेंसिव prelims 2021 स्पेशल बैच के बारे में, जो कि फर्स्ट ऑफ जनवरी 2021 से स्टार्ट होने वाला है। 500 से अधिक घंटों के लेक्चर्स होंगे, पूरा प्रीलिम्स का जो पोर्शन है उसे कवर किया जाएगा। सीसैट इसमें इंक्लूड होगा, मटीरियल भी प्रोवाइड करवाया जाएगा, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स भी डिस्कस किए जाएंगे ताकि आप प्रीलिम्स में अच्छा स्कोर कर सकें। बाकी डिटेल्स के लिए आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। देखते हैं अपना पहला आर्टिकल जो कि Adopt a heritage Project के बारे में है। अभी हाल ही में एक रिव्यू मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई Adopt a heritage, अपनी धरोहर अपनी पहचान प्रोजेक्ट के बारे में। बात करते हैं कि ये है क्या। Adopt a heritage project is a kind of scheme जिसे वर्ल्ड टूरिज्म डे पर लॉन्च किया गया था 2017 में। इसमें देखिए जो मिनिस्ट्रीज या एजेंसीज इन्वॉल्व हैं वो हैं ministry of tourism, ministry of culture, archaeological survey of India, state और यूनियन टेरिटरीज की गवर्नमेंट। स्टेक होल्डर्स याद रखिएगा, प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि कौन-कौन इसमें इन्वॉल्व है या फिर ये किसका किसका कोलैबोरेटिव एफर्ट है। उद्देश्य ये है कि जो हेरिटेज इंडिया की है, चाहे वो नेचुरल हो या फिर हिस्टोरिकल हो, उनको इस तरीके से टूरिस्ट साइट में कन्वर्ट कर देना है या उन्हें इतना टूरिस्ट फ्रेंडली बनाना है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उन्हें विजिट करें और टूरिज़्म प्रमोट हो। कैसे वर्क करता है ये? देखिए, कई सारी ऐसी साइट्स हैं जहाँ पर टूरिस्ट जाना पसंद करते हैं, उनकी विजिबिलिटी को एनहेंस करना है। इसके लिए प्राइवेट और पब्लिक सेक्टर की जो कंपनीज होंगी या फिर इंडिविजुअल्स होंगे, वो उस पार्टिकुलर हेरिटेज को अडॉप्ट कर सकते हैं कि ये मेरा हो गया, मैं इसको वेल प्लान्ड तरीके से प्रमोट करूंगा। और ऐसे लोगों को मॉन्यूमेंट मित्रा कहा जाएगा, मतलब ये इन मॉन्यूमेंट्स के मित्र हैं, दोस्त हैं, और उन्हें ये जिम्मेदारी इनिशियल 5 इयर्स के लिए दी जाएगी। मॉन्यूमेंट मित्र कौन होंगे, इन्हें सेलेक्ट करने की जिम्मेदारी एक ओवरसाइट एंड विजन कमेटी को दी गई है, जिसमें टूरिज्म सेक्रेटरी भी होते हैं और कल्चरल मिनिस्ट्री के जो सेक्रेटरी हैं वो भी होते हैं। इसमें जो बिडर होगा, जो ये कहेगा, सपोज करिए रेड फोर्ट, कि रेड फोर्ट को अच्छी तरीके से प्रमोट करने की जिम्मेदारी मैं लेता हूं, तो सभी लोग अपना प्लान देंगे कि रेड फोर्ट को वो कैसे प्रमोट करेंगे, वहां पर जो क्लीनलीनेस है या फिर लोगों के लिए जो ईज है वो कैसे इंश्योर करेंगे। तो जो उनका प्लान ऑफ एक्शन होगा, जो विजन होगा, उसी के बेसिस पर डिसाइड किया जाएगा कि उन्हें रेड फोर्ट के लिए मॉन्यूमेंट मित्र बनाया जाए कि ना बनाया जाए। इसमें कोई फाइनेंशियल बिड नहीं होती कि मैं इतने पैसे खर्च करने वाला हूँ, कोई कहे मैं इतने खर्च करने वाला हूँ, ये नहीं। यहाँ पे मुद्दा विजन और प्लान का होगा। जो कॉर्पोरेट सेक्टर है वो अपनी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि जो सीएसआर का फंड होता है उसका इस्तेमाल इस मॉन्यूमेंट मित्र के तौर पर जो वो खर्च करने वाले हैं उसमें कर सकते हैं। इसमें उनको करना क्या होगा कि जो बेसिक एम्यूनिटीज़ हैं, जो आधारभूत चीज़ें हैं, उनको सही रखें, लाइक साफ सफाई हो, लोगों को कन्वीनियंस फील हो, ड्रिंकिंग वाटर अच्छा हो, लोग आसानी से उस मॉन्यूमेंट को एक्सेस कर सकते हो, साइनेज वगैरह बढ़िया लगा हो। एडवांस एम्यूनिटीज़ की बात करें कि वहाँ पर सोवेनिर शॉप्स जो होती हैं, जैसे आप मॉन्यूमेंट्स पे जाते हैं तो वहाँ पर कुछ शॉप्स ऐसी होती हैं जहाँ से आप कुछ चीज़ें खरीद सकते हैं यादगार के तौर पे। ऐसी बहुत सारी शॉप्स मिलती हैं, वो ऐसी शॉप्स लगवा सकते हैं, कैफेटेरिया वगैरह बनवा सकते हैं। सिग्निफिकेंस की बात करें तो इससे प्राइवेट प्लेयर्स को एक मौका मिलेगा और वो ये जो साइट्स हैं उनको टूरिस्ट फ्रेंडली बना सकेंगे। वर्ल्ड क्लास एमिनिटीज़ यहाँ पे प्रोवाइड करवा करवाई जाएंगी, जिससे डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों प्रकार का टूरिज्म यहाँ पर बढ़ेगा। तो ये तो पूरा article adopt heritage project के बारे में हुआ। अगला article national common mobility card के बारे में है, एनसीएमसी। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने अभी ambitious national common mobility card को दिल्ली मेट्रो का जो एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन है, जहां से आप एयरपोर्ट तक जा सकते हैं, उसके लिए अभी लॉन्च किया। अब देखिए ये है क्या चीज़। ये जो कार्ड है इसको नंदन नीलेकनी कमेटी, जिसे आरबीआई के द्वारा सेटअप किया गया था, उन्होंने भी कहा था कि एक आप कॉमन कार्ड बना दीजिए जिस कार्ड का इस्तेमाल कोई व्यक्ति फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन के लिए भी कर सकता हो। जैसे अभी आप मेट्रो में जाते हैं तो आपको एक अलग से कार्ड इस्तेमाल करना पड़ता है, मेट्रो कार्ड। वहां पर आप अपना लाइक एटीएम कार्ड आप उस मशीन पर रखिए और वो मेट्रो कार्ड की तरह वर्क करे। इवन बस वगैरह में आप ट्रेवल कर रहे हैं तो वहां पर भी आप उस कार्ड को पंच कर दीजिए, आपका अमाउंट डिडक्ट हो जाए। ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए। इसी उद्देश्य से National common mobility card का जो कॉन्सेप्ट है उसे कॉन्सेप्चुलाइज किया गया था। तो इसी उद्देश्य से अभी जो एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन है उसके लिए इसे स्टार्ट किया गया। उम्मीद ये की जा रही है कि 2022 तक जो भी मेट्रो का पूरा नेटवर्क है वहां पर एक कॉमन मोबिलिटी कार्ड जो है वो एक्सेसिबल हो जाएगा, आपको अलग से मेट्रो कार्ड कैरी नहीं करना पड़ेगा। एनसीएमसी में देखिए ऑटोमेटिक फेयर कलेक्शन सिस्टम होगा, जो रुपे कार्ड है वही यहाँ पर वर्क करेगा। फॉर एग्जाम्पल आप अपना एटीएम कार्ड इस्तेमाल कर सकते हैं, हालांकि इसका कार्ड एक अलग से आपको बनवाना पड़ेगा जिसे आप मल्टीपल पर्पज से इस्तेमाल कर सकते हैं। हमारा अगला आर्टिकल न्यूमोसिल के बारे में है, जहां पूरी दुनिया होड़ में लगी हुई है कि कैसे कोविड नाइन्टीन के लिए एक बेहतरीन और कारगर वैक्सीन बनाई जा सके। उसी दौरान इंडिया का जो Serum Institute of India Private Limited है, उन्होंने यहां पर न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन तैयार कर ली है जो कि न्यूमोनिया में काम आएगी। इसे नाम दिया गया है न्यूमोसिल। यहां पर हम सीधे सीधे न्यूमोनिया ना कह के न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये न्यूमोनिया के या उस बैक्टीरिया से कॉज होने वाले 13 टाइप के अदर जो इन्फेक्शंस हैं या जो बीमारियां हैं उनसे बचाएगा। तो ये कॉमन वैक्सीन की तरह वर्क करेगा जो कि न्यूमोनिया के 13 और वेरिएंट्स को काउंटर करने में कैपेबल होगा। यहां पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोलैबोरेट किया मिलिंदा एंड गेट्स फाउंडेशन के साथ, Bill and Melinda Gates Foundation के साथ इस वैक्सीन को बनाने के लिए। इसका जो टारगेट होगा वो न्यूमोकोकल बैक्टीरियम होगा जो कि न्यूमोनिया और उसके कई और वेरिएंट्स को कॉज करता है, कुछ और बीमारियां भी कॉज करता है लाइक मेनिंगिटिस और सेप्सिस।
सेप्सिस जब घाव बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है तो उसमें ये वैक्सीन कारगर साबित होगी। अब इस वैक्सीन को इंडिया ने बनाया है, इसमें कोई खास बात हो या ना हो, लेकिन ये सस्ती होगी, ये तो तय है। बिल्कुल ये दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सीन होगी जो कि इस प्रकार की बीमारियों में कारगर साबित होगी अफोर्डेबल प्राइस पर। अगर गवर्नमेंट इसका इस्तेमाल करती है तो ये उनके लिए महज तीन डॉलर में अवेलेबल होगा, अप्रॉक्सीमेटली टू सेवेंटी रुपीज़। अगर प्राइवेट सेक्टर इसका इस्तेमाल करता है तो टेन डॉलर में अप्रॉक्स इसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसके साथ ही साथ जो एस आई आई है, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, that is Serum Institute of India Private Limited, ये थर्ड लार्जेस्ट सप्लायर बन जाएगा इस पीसीवी के लिए, यानी कि न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन के लिए। एडवांस मार्केट को ये कवर करेंगे और बहुत बड़ी मात्रा में सप्लाई करेंगे। जो न्यूमोकोकल डिसीज है ये पाँच साल से कम उम्र के बच्चों में मौत का एक बहुत बड़ा कारण है। यही कारण है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने 2018 में यह रिकमेंड किया कि जो पीसीवी है इसे जो रूटीन चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चलाया जाता है सभी कंट्रीज में, जहां पर उन्हें कई तरीके की वैक्सीन दी जाती है, उसमें इंक्लूड कर लिया जाए। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो Thermopolium के बारे में है। Thermopolium है क्या? सबसे पहले तो आप इस शब्द का मतलब समझ लीजिए। ये एक लैटिन वर्ड है जिसका मतलब होता है हॉट ड्रिंक्स काउंटर, मतलब एक काउंटर जहां पर आप जाकर सूप वगैरह पी सकते हैं। हालांकि वहां पर और भी सर्विसेज दी जाती होंगी, ऐसी संभावना है, और ऐसा हमें रिमेन्स में मिला भी है। अभी रिसर्चर्स ने एक Thermopolium अनअर्थ किया, यानी कि उनको एक्सकेवेशन में, खुदाई में मिला। उन्हें मिला कहाँ? रोमन एम्पायर का जो एक टाउन हुआ करता था पोम्पेई, हिस्टोरिकल टाउन, वो अभी भी है, लेकिन ये टाउन तो अभी लगभग सौ साल पहले ही बसाया गया है, काफी कंपैरेटिवली नया है। एक हिस्टोरिकल टाउन हुआ करता था जो कि 79 सेंचुरी एडी में जब माउंट विसुवियस में वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था इटली के, तो उस दौरान नष्ट हो गया था, खत्म हो गया था। इसके ऊपर एक मूवी भी बनाई गई है पोम्पेई नाम से, जिसमें दिखाया गया है कि कैसे वॉल्केनिक इरप्शन एक बार में पूरी पोम्पेई सिटी को खत्म कर देता है। तो वहां पर एक्सकेवेशन में उस समय की कई सारी चीजें हमें मिल रही हैं। ये एक स्नैक फूड काउंटर था या स्ट्रीट फूड काउंटर आप कह सकते हैं, जिसे 2019 में पार्शियली एक्सकेवेट किया गया था और अभी ये डिटेल हमें मिल गया। यहाँ पर काफी अच्छी पेंटिंग्स मिली हैं इस काउंटर में, जिसका दो इंडिकेशन हो सकता है। एक तो डेकोरेटिव पर्पज से इसे बनाया गया होगा, दूसरा ये इंडिकेट करने के लिए कि आपको ये ये चीजें यहाँ पर मिल जाएंगी खाने को। जहां पर एक इमेज मिलती है जहां पर जो समुद्र के देवता होते हैं नेराइड, वो एक सी हॉर्स को राइड कर रहे हैं। कुछ भित्ति चित्र भी मिले हैं, फूड के रेसिड्यू भी मिले हैं। ऐसा जो काउंटर बना हुआ है इसमें बर्तनों में फूड के रेसिड्यू भी मिले हैं, एनिमल बोन्स मिले हैं, और जो व्यक्ति इस स्टॉल को चलाता होगा उसके रिमेन्स भी मिले हैं। एक्चुअली में अचानक से सभी की मौत हुई थी, तो जो जहां था वो वहीं मर गया। सिग्निफिकेंस की बात करें तो इससे काफी बढ़िया से हमें पता चल जाएगा कि क्या वैरायटी ऑफ फूड्स वो कंज्यूम किया करते थे। जैसे कि जो बर्तन यहाँ पर हमें मिले हैं इसमें हमें पोक, फिश, स्नेल्स, बीफ, इन सभी के ट्रेसेस मिले हैं। इसके अलावा जो Thermopolium है जो एक्सकेवेट किया गया, वहां पर ब्रोंज ड्रिंकिंग बाउल्स, चीनी मिट्टी के जार और कुछ सूप और सूप जैसा जो उसको स्ट्यूज बोलते हैं उसको कुक करने वाले जो रिमेन्स हैं वो भी हमें मिले हुए हैं। वाइन की बोतलें भी मिली हुई हैं। तो काफ़ी सिग्निफिकेंट डिस्कवरी है ये इस दृष्टिकोण से।
पोम्पेई की बात करें तो ये एक रोमन टाउन हुआ करता था सदर्न इटली में। ये देखिए जो वहाँ का नेपल्स स्टेट है वहाँ पर ये पड़ता है और बे ऑफ नेपल्स के बिल्कुल पास में है। 79 सेंचुरी एडी में 2000 साल पहले जब माउंट विसुवियस इरप्ट हुआ था तो पूरी तरीके से ये दब गया था। हमारा अगला आर्टिकल इंडिया के फर्स्ट एवर ड्राइवरलेस ट्रेन के बारे में है। दिल्ली मेट्रो का जो मेजेंटा लाइन है, लाइन 8, 38 किलोमीटर का ये स्ट्रेच में फैला हुआ है, उसमें अभी ड्राइवरलेस मेट्रो को चलाया जाएगा। वैसे तो दिल्ली मेट्रो का 390 किलोमीटर का पूरा नेटवर्क है, हर जगह तो नहीं चलेगी, लेकिन इस 38 किलोमीटर के स्पैन में ड्राइवरलेस मेट्रो को रन करवाया जाएगा। इसे इनॉग्रेट किया गया। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने अभी इसके इनॉग्रेशन के बाद अब ये एक ऐसी लीग में एंटर कर गया है दुनिया के 7% ऐसे मेट्रो नेटवर्क में जो बिना ड्राइवर्स के ऑपरेट किए जा सकते हैं। काफ़ी फायदे होंगे, ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, इफिशियंसी भी आएगी, इंस्पेक्शन टेस्टिंग में लेट नहीं होगा, आसानी से किया जा सकेगा, काफ़ी ज़्यादा रिलायबिलिटी रहेगी, कम ह्यूमन इंटरवेंशन होगा, सर्विस की क्वालिटी को बेहतर कर सकते हैं, ट्रेन ऑपरेटर्स की एनर्जी को सेव किया जा सकता है। ड्राइवरलेस का मतलब ये बिल्कुल नहीं होगा कि ड्राइवर होगा ही नहीं, ड्राइवर होगा लेकिन उसका काम बहुत कम होगा। वैसे भी कुछ काम अभी भी टेक्नोलॉजिकली ही किए जाते हैं जब ड्राइवर होता है ऐसी जगहों पर जहां पर ड्राइवर इन मेट्रोज को चलाते हैं। अब उनका काम बिल्कुल कम से कम होगा, वो ज़्यादा इंटरवीन नहीं करेंगे, लेकिन वहां पर सुपरविजन के लिए वो रहेंगे कम से कम इनिशियल पीरियड में। बाद में हो सकता है कि टेक्नोलॉजी और एक्सपेंड हो और उन्हें बिल्कुल हटा दिया जाए, उनकी आवश्यकता ही ना पड़े। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो Sea of Galilee के बारे में है। Sea of Galilee अभी थोड़ा उसमें जो पानी है वो बढ़ गया है, स्वेल कर गया है इजरायली मीडिया की रिपोर्ट्स के मुताबिक। लोकेशन देखिए, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। ये है इसराइल। इसराइल में ये लोकेशन Sea of Galilee की है। ये जो ब्लू कलर की लाइन आपको दिख रही है ये जॉर्डन रिवर है। ये नॉर्थ से आते हुए यहाँ पर इस Sea of Galilee में एंटर करती है और फिर दूसरी ओर निकल जाती है और निकल के फिर आके डेड सी में खत्म हो जाती है। अब यहाँ पर ये जो एरिया है ये गोलान हाइट्स का है, ये गोलान हाइट्स से जुड़ता है। गोलान हाइट्स का ये हिस्सा सीरिया से इजराइल को जब सिक्स डे वॉर हुआ था 1967 में, उस दौरान मिल गया था। तो अभी गोलान हाइट्स का ये एरिया इजराइल एडमिनिस्टर करता है। यूएसए ने अभी कुछ समय पहले इसे रिकॉग्नाइज भी कर लिया कि इजराइल का पार्ट है। हालांकि जो यूनाइटेड नेशंस है वो अभी भी इस बात को एक डिस्प्यूटेड टेरिटरी के रूप में इस पूरे एरिया को देखता है। ये जो लेक है वो आपको नदर्न इसराइल में मिलेगी, जो गोलान हाइट्स का रीजन है वहां पर और जो गैली रीजन है उसके बीच में। वैसे यहाँ पे जो पानी है वो अंडरग्राउंड स्प्रिंग से आता है, लेकिन एक जो बड़ा सोर्स है पानी का वो जॉर्डन रिवर है। इस लेक को लेक टिबरियास या फिर किनेरेट के नाम से भी जाना जाता है। ये इसराइल की सबसे बड़ी फ्रेश वाटर बॉडी है। वैसे इस फ्रेश वाटर का वो इस्तेमाल तो नहीं करते, लेकिन इसमें पानी जितना होता है इस बात से अंदाजा लगता है कि पानी का लेवल कितना बढ़िया है।
देखिए 2018 से सूखे की वजह से इसमें पानी कम था, लेकिन अभी जो इसका लेवल है वो एक मीटर तक बढ़ गया है, जो कि अच्छी बात है। हमारा अगला article from our home to your home campaign के बारे में है। यहाँ पर देखिए ये एट्थ एडिशन रहा इस इनिशिएटिव का। इसमें 35 नए अट्रैक्टिव इम्यूनिटी बूस्टिंग जो ट्राइबल प्रोडक्ट्स थे उनको ट्राइब्स इंडिया के आउटलेट्स में और वेबसाइट पे पब्लिश किया गया, रख दिया गया। आप उन्हें परचेज कर सकते हैं, अपने घर पे मंगा सकते हैं। ये कैंपेन जो कैंपेन है वो ट्राइफेड ने चलाया है, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स के तहत ये काम करते हैं। इसका उद्देश्य ये है कि जो ट्राइबल कम्युनिटी अपने घरों पर चीज़ों को बनाते हैं जो नेचुरल हैं और काफ़ी इफेक्टिव हैं, इंडिजिनियस ट्राइब्स के द्वारा बनाए जा रहे हैं, वो लोगों तक आसानी से पहुंच सकें। इससे ट्राइबल कम्युनिटी के लाइवलीहुड का एक बढ़िया सा मीन्स तैयार हो जाएगा और लोगों को बिल्कुल जेन्युइन और फायदेमंद चीज़ें भी मिल जाएंगी। अब यहाँ पर देखिए इसमें कई सारे प्रोडक्ट्स वो लोगों के लिए अवेलेबल करवा रहे हैं, like giant rock bee honey, ये जो मलयाली ट्राइब है तमिलनाडु की वो तैयार करती है। छोटे छोटे मोतियों की ज्वेलरी ये पतेलिया ट्राइब है मध्य प्रदेश की वो तैयार करते हैं। ऑर्गेनिक वैरायटी दाल और स्पाइसेस के वसावा ट्राइब गुजरात के ये जो हैं वो तैयार करते हैं। हनी जैम्स और आइस की जो टू यूनिक वेरिएंट्स हैं वो खरबार और जो ओराउन ट्राइब्स हैं झारखंड की उनके द्वारा बनाया जाता है। वुडन प्रोडक्ट्स जैसे कि चकला और बेलन और मेटल जालीज ये आदिम जनजाति ट्राइब्स और जो लोहरा ट्राइब्स हैं झारखंड की वो इसे तैयार करते हैं, तो काफ़ी अच्छा होगा उनके लिए। मलयाली ट्राइब के बारे में बात करें तो ये ईस्टर्न घाट में जो नॉर्थ तमिलनाडु का एरिया है वहां पर पाए जाते हैं। इनकी आबादी तीन लाख अट्ठावन हज़ार के आसपास है। इस हिसाब से लार्जेस्ट शेड्यूल ट्राइब बन जाते हैं इस रीजन में। यूजुअली ये हिल फार्मर्स हैं और कई तरीके के मिलेट्स वगैरह कल्टीवेट करते हैं, उगाते हैं। हमारा अगला आर्टिकल Tau Bootes के बारे में है। इंटरनेशनल साइंटिस्ट की एक टीम ने अभी first possible radio signal detect किया है। संभावना ये जताई जा रही है कि ये एक ऐसे सोलर सिस्टम से आ रहा है जिसका नाम Tau Bootes है। इसकी दूरी अर्थ से 51 लाइट ईयर्स अवे है, काफी दूर है। इसमें संभवतः एक जुपिटर पाया जाता है, हॉट जुपिटर, जो कि गैसियस जाइंट है, गैस से बना हुआ एक ग्रह है, जो कि इसके सन से काफी नजदीक में है। ये जो स्टार सिस्टम है जिसे हम Tau Bootes कह रहे हैं, जहां से ये रेडियो सिग्नल्स मिले हैं, अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि हो सकता है वहां पर एलियंस हो जो ये सिग्नल्स हमारे लिए भेज रहे हों। ये बाइनरी स्टार सिस्टम है जिसमें जो दूसरा स्टार है वो रेड ड्वार्फ है। बाइनरी स्टार सिस्टम एक ऐसा स्टार सिस्टम होता है जिसमें दो तारे एक दूसरे के चारों ओर ऐसे घूमते रहते हैं। तो इस तरीके का ये स्टार सिस्टम है, binary star system. Low frequency array जो लोफार है, ये रेडियो टेलीस्कोप है, नीदरलैंड्स में है। वहां के रिसर्चर्स ने इस एमिशन बर्स्ट को डिटेक्ट किया Tau Bootes से। इससे एक नई विंडो ओपन हो जाती है इस एक्सोप्लैनेट के बारे में कि क्या वहां पर एलियन लाइफ हो सकती है। ये कहीं इंडिकेशन तो नहीं, कोई मैसेज तो नहीं जो काफ़ी दूरी से हमारे पास अब आ रहा है। इसके पहले जो इसराइल के स्पेस सिक्योरिटी चीफ हैं उन्होंने भी काफ़ी सरप्राइजिंग स्टेटमेंट देते हुए ये कहा था कि यूनाइटेड स्टेट्स और इसराइल का कॉन्टैक्ट एलियन से है। इस बात को पब्लिक डोमेन में नहीं लाया जाता बिकॉज अभी हम इसके लिए तैयार नहीं हैं। हमारा अगला आर्टिकल Blue Flag Beach के बारे में है। Minister for Environment Forest and Climate Change ने वर्चुअली अभी 8 बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के साथ इनॉग्रेट किया। अच्छी बात है। ये जो 8 बीचेस हैं इनको सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2020 को ब्लू फ्लैग, जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है वो ग्रांट कर दिया गया था। इसको ग्रांट किया जाता किसके द्वारा है? ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन एक इंटरनेशनल रिकॉग्निशन होता है जिसे दिया जाता है एक not for profit organisation FEE के द्वारा। फुल फॉर्म है फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन। कुछ क्राइटेरिया है इनको किसी भी बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देने का, जैसे कि वहां पर Environment को लेकर एजुकेशन इंफॉर्मेशन स्प्रेड की जा रही है, वहां का पानी बहुत बढ़िया है, Environment मैनेजमेंट कंजर्वेशन बहुत अच्छा है, सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स बहुत बढ़िया है, तो ऐसे बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दे दिया जाता है। काफी फायदे होते हैं इसके। फिर लोग जो बीचेस को विजिट करना चाहते हैं टूरिस्ट, उनको आइडिया लग जाता है कि ये बीच बढ़िया है, यहाँ जाया जा सकता है, इसे सर्टिफिकेशन मिला है। तो 8 बीच जिन्हें सर्टिफिकेशन मिला है वो हैं शिवराजपुर द्वारका गुजरात, गोघला दीव का, कासारकोड और पडुबिद्री कर्नाटका का, कप्पड़ केरला, ऋषिकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डन पुरी उड़ीसा, राधानगर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। उद्देश्य ये है कि हम 100 और बीचेस का ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन अवेल करें आने वाले महज 3 सालों में। इस टारगेट के साथ गवर्नमेंट वर्क कर रही है। एशिया पैसिफिक रीजन में इंडिया पहला ऐसा देश बन गया है जिसके पास 50 ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशंस हैं, वो भी जस्ट 2 इयर्स में। वैसे इस लिस्ट को टॉप करता है स्पेन, जहां पर 560 ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन वाले बीचेस हैं। ये सर्टिफिकेशन केवल बीचेस को नहीं दिया जाता बल्कि मरीनास को भी दिया जाता है, जहां पर लोग बोटिंग के लिए जाते हैं और जो बोटिंग टूरिस्ट ऑपरेटर्स होते हैं उनके लिए भी सर्टिफिकेशन ग्रांट किया जाता है। ये एक ट्रेडमार्क की तरह होता है, मतलब बढ़िया चल रहा है सब कुछ। ट्रू फॉल्स बताइए। अडॉप्ट अ हेरिटेज, अपनी धरोहर अपनी पहचान प्रोजेक्ट, कोलैबोरेटिव एफर्ट है मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म, कल्चर और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का। मलयाली ट्राइब मध्य प्रदेश में पाई जाती है। Tau Bootes स्टार सिस्टम है जहां पर एक हॉट जुपिटर है, एक गैसियस जाइंट प्लेनेट है जो कि अपने सन के काफी क्लोज है। Blue flag certification programme globally recognised voluntary eco label accord किया जाता है यूनेस्को के द्वारा। Sea of Galilee ये एक लेक है जो कि नदर्न इसराइल में मिलेगी, गोलान हाइट्स और गैली रीजन के बीच में। बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा गलत है। इस सेशन में यहीं पर रुकेंगे। Thank you very much.